हिंदू धर्म में इस्वर के दो रूप माना गया है पहला निर्गुर दूसरा सगुन अगुन सगुन दुई ब्रह्म सरूपा अकत अकाध अनादी अनूपा अगुन अरूप अलख अज जुई भगत प्रेम बस सगुन सो होई हरी व्यापक सर्वत्र समाना प्रेम से प्रगट हो ही मैं जाना निर्गुर स्वरूप में इस्वर को देखिए इसमें चौपाई है बिन पद चलै सुनै बिन काना गर बिन करम करै बिधी नाना आनन रहित सकल रसभोगी बिन बानी बकता बढ़ जोगी तन बिन परस नयान बिन देखा ग्रह ही ग्रान बिन बास असेसा अर्थाद जो बिना पैर के चलते हैं बिना कान के सुनते हैं बिना हाथ के करम करते हैं बिना मुख सब स्वाद ग्रहन करते हैं बिना सरीत इसपर्स करते हैं बिना नैन की देखते हैं इस परकार से है तो कुछ धर्म की लोग निराकार रूप को मानते हैं कुछ धर्म की लोग साकार रूप को मानते हैं दुनिया में कुछ लोग इस्वर को ही नहीं मानते बलकी प्रकृति को मानते हैं सब की अपनी अपनी सोच है अपनी अपनी राय है कुल मिला कर कोई कुछ माने सभी मानों को दुनिया में हिल मिल कर प्रेम से जीना चाहिए क्या माने या ना माने यह व्यक्ति गत प्रश्ण है इस पर लड़ना जगड़ना ठीक नहीं है नमस्कार